तक चला उसके सारे पती पत्री उस हाथी को छोड़े में चले ले सबने प्रयास किया हाथी को निकालेगी सिंद ने सूंड मिलागर हाथी को किचने का प्रयास तरा लेकिन हाथी नहीं लिकला धीरे धीरे करके अब उस मगरमच ने हाथी को पूरा तालाब में डुबा दिया केवल और केवल उसकी सून्ड बची थी और सून्ड बची तब हाथी ने क्या किया बगल से एक कमल को उठाया अपने सून्ड से और उठा करके अब भगवान से प्रार्थना करने लगा और भगवान से विल्दी करने लगा इस आयूं की बहुत प्यारा किस प्रकार गजेत्र भगवान की सुदी करता है सुए बड़ा हिमार में ये शास्त्रिय संगेत पर पज़र है हाथ ये भगमान को बुला रहा है हे गोविंद थे गोपाले हे गोविंद थे गोपाले अब तो जीवान मारे हे गोविंद थे गोपाले हे गोविंद थे गोपाल अब तुझी आज़ाए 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 तुझी आज़ाए अब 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 तुझी आज़ाए सुर्वायों आज़े शांठ चक्रि अरण अरण तुझी आज़ाए अब तुझी आज़ाए आज़ाए गुपाल में तुझी आज़ाए अगर तो जी पर्मारे गजेद्र ने भग्मार की स्विती गई है परप्ता पर्मेश्वर ये प्रार नाथ इस जगत के चराचर में रहने वाले प्रभू मेरी रक्षा करिये और गजेद्र भग्मार को पुकालता है नमो नमसे खिलकार नाया निशिकार नाया भुदकार नाया सरवाग मामना यम हाड आया नमो पवर्गर पराया भग्मार की कार्णों में जैसे ही गजेद्र के पुकालने की उद्वनी पहुची भग्मार अपने शंग चक्र गदात अद्म लेकर उस गजेद्र की प्राणों की रक्षा करने के लिए पहुच गए और उनको भगवान ने उठाया और जैसे उसकी सूट को भगवान ने पकड़ा तो नीचे से उस गजेद उस मदरबश के उसकी पाओं को पकड़ा हुआ भगवान ने अतने सुदर्शन चक्र से उस मदरबश के सिर्थ को काट गिला और उस गजेद की रक्षा शर्जी प्रभ कि ऐसे भग्वान वक्त वक्त सब्सक्राइब आये आतरी तत्म में प्रवेश करने से पूर्व कुछ भूशना